कि rahul gandhi जबरदस्ती यहाँ पे Hooda और Selja का हाथ पकड़ के मिलवा रहे हैं वो।
ये सिर्फ एक कैमरे की राजनीति है, उसके बाद ये अलग ही है और सिर्फ दिखाने के लिए करते हैं ताकि हमारी vote पड़ जाए, उसके अलावा कुछ नहीं है। आपस में इनके मतभेद आज भी हैं।
नई बात नहीं है, कांग्रेस की यही डर्टी पॉलिटिक्स है। वो पहले अपमान करती है और बाद में जबरदस्ती जो हाथ मिलाने का काम कल rahul gandhi जी ने अपने मंच से करा, उसको अपना हरियाणा का वोटर ही समझता है। वो बहुत स्मार्ट वोटर है हरियाणा का, वो इतना पागल नहीं है।
कांग्रेस की राजनीति ही ऐसी है जी, दो मुंही।
कि जब kumari selja जी का इतने दिनों से, पिछले दस साल से जब उनका अपमान किया जा रहा था, उनकी बातों को नहीं सुना जा रहा था, तब तो उसके ऊपर किसी ने ध्यान नहीं दिया। पर जब बात आती है vote बैंक की तो वो भागे भागे आती है।
नमस्कार, आपका स्वागत है हमारे चैनल में। इस समय मौजूद है हम हरियाणा चुनाव को कवर कर रहे हैं और अब पहुंच चुके हैं हम अंबाला में। अंबाला यहाँ पंजाब से काफ़ी नज़दीक पड़ता है और यह हरियाणा का काफ़ी अंतिम छोर है। यहाँ पर लोगों से राय लेंगे कि क्या इस बार हरियाणा में जो चुनाव हो रहे हैं वहाँ माहौल क्या चल रहा है। और जो कल यहाँ पर rahul gandhi तीन दिन के लिए हरियाणा पहुँचे हैं और कल उनके स्टेज पर देखा होगा आपने किस तरीके से kumari selja और Hooda का हाथ पकड़ के rahul gandhi जबरदस्ती उनका हाथ मिला रहे हैं और ये दिखाना चाहते हैं कि जो हरियाणा है वहाँ पर लोग जो हैं वो एक साथ हो गई है। अब जो kumari selja वो कांग्रेस के साथ मिल गई। नाम क्या आपका?
गोल्डी सैनी जी।
तो गोल्डी सैनी जी, ये बताइए ये क्या हो रहा है? कल मंच में अचानक बिना पूछे ही rahul gandhi उन दोनों के हाथ, Hooda जी और Selja के हाथ मिलाते हैं, इस तरीके से दिखाते हैं कि सब कुछ चंगा सी।
पहले ये लोग दलितों का अपमान करते हैं, आपने देखा ही है Hooda जी ने पहले कितना इनका अपमान किया दलितों का, और kumari selja जो इतनी पुरानी लीडर है कांग्रेस की, तो जब ये इतने बड़े लीडरों का इज्जत नहीं उनको दे पाते तो ये आम जनता का क्या मान लो सुधार करेंगे। और आपने यहाँ अम्बाला में भी देखा है कि ये अपने जो कांग्रेस के प्रत्याशी हैं निर्मल सिंह जी, और ये बोलते पीछे दो हज़ार उन्नीस में इनका टिकट दिया था, तो इन्होंने बोला कि अगर ये kumari selja लेडीज़ ना होती तो मैं इनका मुंह काला कर देता। तो ये इतनी मान लो, अ, भद्र भाषा का प्रयोग करते हैं। और आपने कल भी देखा ही है कि rahul gandhi ज़बरदस्ती यहाँ पे Hooda और Selja का हाथ पकड़ के मिलवा रहे हैं वो। तो आपने देखा ही है कि ऐसा कुछ नहीं है, कोई गलती नहीं माननी कि मान लो गलती हुई है। एक dalit परिवार से, समाज से, अ, आदरणीय Selja जी आते हैं तो उनको पहले माफ़ी मांगे उनसे कि हमने अपशब्द बोले हैं आपको, पर लेकिन ये तो ज़बरदस्ती उनके हाथ मिलवाने का काम कर रहे हैं।
वो हाथ छुड़वा भी रहे हैं लेकिन फिर भी मिलवा रहे हैं।
हाथ वो ज़बरदस्ती छुड़-, मिलवा रहे थे हाथ। अ, Selja जी ने हाथ को पीछे भी किया, पर लेकिन उस, उन्होंने rahul जी ने उनका हाथ ज़बरदस्ती मिलवाने का काम किया। तो मैं, मैं तो आपके माध्यम से यही कहना चाहता हूँ कि ये जो dalit समाज का इतना अपमान कर रहे हैं, तो वो आप अपने चैनल के माध्यम से थोड़ा dalit समाज के बीच में आप ये दिखाओ।
तो मेरा आपसे निवेदन है।
dalit भाइयों से क्या अपील करेंगे आपकी, क्या जो ये हाथ मिलाए हैं इससे vote भी मिल पाएगा दलितों का कांग्रेस?
नहीं, देखो एक बात है, dalit हमारे साथ हैं, bjp पार्टी के साथ हैं dalit. ऐसा नहीं है कि ज़बरदस्ती ये लोग उनका vote डलवा लेंगे, ऐसा कुछ नहीं है। तो आप देख ही रहे हैं, और दो सड़का में आए वो rahul gandhi, गाड़ी से नीचे ही नहीं उतरे। अगर मान लो देखो एक सेंटर का कोई नेता अगर आ रहा है और पीएम के वो सपने देख रहा है, वैसे तो आपको पता ही है, और कल से फेसबुक पे भी news चल रही है कि rahul gandhi जी तो ये आलू का सोना बनाने के लिए आए हैं और यहाँ पे मान लो सब एक एक बोरी आलू लेके आए और सोना बनवाए, ठीक है, क्योंकि उसको यही नहीं पता कि आलू खेत में पैदा होता है कि कहाँ पैदा होता है। तो उसके हिसाब से आप देख ही रहे हैं।
अब जैसे ही कल rahul gandhi आए, कांग्रेस वाले एक पर्चा बांट रहे हैं, जैसे साढ़े आठ सौ रुपए का पर्चा बांट रहा था, अब सौ गज का प्लॉट और एक दो घर का मकान, रूम का मकान भी बट रहा है जाति वाइज।
सर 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 आपने मान लो पहले भी देखा है 2024 के लोकसभा चुनाव में इन्होंने एक अफवाह फैलाई और rahul gandhi जी को यही नहीं पता कि वो एक छोटी सी किताब लेकर जो बोल रहे हैं कि संविधान ख़त्म कर देंगे, तो उनको यही नहीं पता कि जो अपना अंबेडकर जी का इज्जत देने का जो काम किया वो भारतीय जनता पार्टी ने किया। इन लोगों ने तो कभी सोचा भी नहीं था। आज मान लो पांच एक तीर्थ स्थान जो बनाने का काम किया भारतीय जनता पार्टी ने किया, ये इन लोगों ने तो अपमान ही किया है। और रविदास जयंती जो मान लो पूरे विश्व में, अपने हरियाणा में और सेंटर में जो मनाने का काम किया है वो bjp ने किया एक इंटरनेशनल लेवल पे, नहीं तो इन लोगों ने तो कभी सोचा ही नहीं था। तो ये दलितों के साथ तो ये सिर्फ vote लेने के लिए उनको ये अभी पचासी सौ का खटाखट आ जाएंगे और तो उन्होंने फार्म बांटे, तो कहाँ पचासी सौ रुपये आए, पचासी पैसे नहीं किसी के खाते में आए।
अब जो प्लॉट बांटने का,
तो अभी ये प्लॉट, हाँ जी, अभी ये प्लॉट के बारे में भी बोल रहे हैं कि हम टू बी बी एच के आपको देंगे और तीन तीन सौ गज के प्लाट देंगे। ये सब इनकी अफवाह है। और लोग हमारे पहले मान लो इनकी बातों में आ जाते थे, पर लेकिन अब देख ही लिया, अभी सिर्फ चार पाँच महीने ही आए निकले हैं, तो चार पाँच महीने के बाद जब ये कुछ दे ही नहीं पाए, एमपी तो यहाँ से वरुण चौधरी बने, एमपी तो यहाँ से वरुण चौधरी कांग्रेस का बने, क्यों नहीं दिए मान लो लेडीज़ को पचासी सौ रुपये? तो मैं तो आपके माध्यम से यही बोलना चाहूँगा कि इनकी अफवाह में ना आए जनता, क्योंकि ये भोली भाली जनता को बहला फुसला कर vote डालने का काम करते हैं कि आपके खाते में ये आएगा, आपको प्लाट दिया जाएगा, ऐसा कुछ भी नहीं है। और भारतीय जनता पार्टी जो बोलती है वो करती है।
ठीक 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 है। आपका नाम क्या है?
सत्यम।
आप युवा हैं और आपने देखा होगा कि dalit समाज काफ़ी ज़्यादा है हरियाणा में, उनको ये दिखाने के लिए और Selja जी का और Hooda जी का हाथ मिला रहे हैं जबरदस्ती rahul gandhi.
ये सिर्फ एक कैमरे की राजनीति है, उसके बाद ये अलग ही हैं और सिर्फ दिखाने के लिए करते हैं ताकि हमारी vote पड़ जाए, उसके अलावा कुछ नहीं है। आपस में इनके मतभेद आज भी हैं।
तो जो ये सौ सौ गज के प्लॉट बांट रहे हैं, कुछ होगा इससे यहाँ के लोग?
जैसे पचासी सौ रुपये आए वैसे सौ सौ के प्लॉट भी आ जाएंगे।
हम्म। अच्छा।
आप लोगों ने देख लिया उसका, हम भी देख लेंगे क्या आएगा प्लॉट आएगा, हम भी देख लेते हैं।
हम्म। तो युवा किस किसके साथ हैं इस बार? क्योंकि वो rahul gandhi तो कह रहे हैं दो दो लाख रुपए सरकारी नौकरी देंगे हम।
युवा झांसी में आने वाला नहीं है, युवा सच का साथ देगा हमेशा, और युवा है bjp साथ ही है अभी युवा।
हम्म। ठीक ठीक। नाम क्या आपका?
संतोष।
संतोष जी, ये बताइए क्या लग रहा है हरियाणा का माहौल, आपके अंबाला में आए हम?
अम्बाड़ा के अंदर तो जी असीम जी एक तरफा जीत रहे हैं और ख़ासकर अगर मैं बात करूँ अपने अम्बाड़ा शहर की तो अम्बाड़ा शहर का युवा और महिला बहुत सजग है, बहुत अच्छे से vote करता है और इस बार ये भारतीय जनता पार्टी के अच्छे मान जीतेगी।
हम्म। हम्म। जो kumari selja का अपमान हुआ था पिछले दिनों hooda के समर्थकों ने किया था, अब rahul gandhi जबरदस्ती हाथ मिलवा रहे हैं दोनों का।
ये कोई नई बात नहीं है, कांग्रेस की यही डर्टी पॉलिटिक्स है।
हम्म।
वो पहले अपमान करती है और बाद में ज़बरदस्ती जो हाथ मिलाने का काम कल rahul gandhi जी ने अपने मंच से करा, उसको अपना हरियाणा का वोटर ही समझता है।
हम्म।
वो बहुत स्मार्ट वोटर है हरियाणा का, वो इतना पागल नहीं है कि इनके ढकोसले में आ जाएगा।
हम्म।
तो मैं समझता हूँ कि यहाँ का dalit, मैं केवल dalit नहीं, यहाँ का हर एक वोटर बहुत सजग है, बहुत उसको मतलब अपना जानता है पॉलिटिक्स के बारे में।
हम्म।
वो भी इतना पागल नहीं है कि इनके ढकोसलों में आकर पागल हो जाएगा और इनको vote पा देगा।
हम्म।
इतना भी पागल नहीं है हरियाणा वोटर।
तो ये सौ सौ गज के प्लॉट बांट रहे हैं।
बस ये तो वही वादा है, खटाखट वाला, खटाखट के तरीके से भी आ जाएगा
हम्म। तो हरियाणा के युवा झांसे में आएंगे खटाखट के?
ना। मैं कह रहा हूँ जी ना आपको कि स्मार्ट वोटर है हरियाणा का, बहुत अच्छा वोटर है, इनको तो vote देने वाला नहीं है इस बात पे वो।
तो जो भाई आपको सुन रहे हैं उनसे क्या अपील करेंगे हरियाणा के भाई?
मैं तो ये करूँगा जी, पाँच तारीख को एक नंबर पे हमारे असीम जी का कमल का निशान है, उस एक कमल के निशान को आप दबाएं और असीम जी को जिताएं।
हम्म। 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 तो hooda जी का क्या होगा फिर आठ तारीख के बाद?
Hooda जी तो बूंदी बनी पड़ी है जी, कुछ नहीं बनता उसका।
अच्छा, ठीक ठीक ठीक।
और और।
आपका नाम क्या भाई?
मेरा नाम ध्रुव है जी।
तो ध्रुव जी ये बताइए क्या लग रहा है अंबाला का माहौल?
अंबाला का माहौल एक तरफ है जी, जैसा अभी आपने मेरे युवा साथियों से सुना है, अंबाला का माहौल बिल्कुल एक तरफ है। और अंबाला में नहीं, पूरे हरियाणा में लोग भाजपा के प्रत्याशियों को बहुत प्रे-, प्रेम प्यार दिखा रहे हैं, अपना स्नेह दे रहे हैं।
हम्म। rahul gandhi सौ सौ गज के प्लॉट बांट रहे हैं।
वो तो जी हवा में ही है सब, ना कभी आएंगे ना कभी आ सकते।
हम्म। हम्म। जो kumari selja का अपमान हुआ था, अब हाथ मिलवा रहे हैं rahul gandhi.
ये तो कांग्रेस की राजनीति ही ऐसी है जी, दो मुँही।
हम्म। हम्म।
ये अपने लीडर का सम्मान ना करते हुए उसको जाति के लिए प्रताड़ित कर रहे हैं।
हम्म।
तो अब ये सोचिए dalit आम आदमी के क्या करेंगे अगर इनकी सरकार, वैसे तो आती नहीं, ये तो एक सपना है, रात को लिया सुबह ख़त्म।
हम्म। अच्छा।
लेकिन आप ये देखिए dalit आम आदमी का ये क्या हाल करेंगे अगर अपने एक इतने बड़े नेता को ये जात पर वो प्रताड़ित कर रहे हैं तो।
हम्म।
तो ये तो सरे बस इस बारे में तो क्या ही कहें बाकी हम।
ठीक ठीक ठीक। नाम क्या सर आपका?
मेरा नाम सन्नी खुराना है, अम्बाला शहर से हूँ जी।
तो ये बताइए, अम्बाला में आए हम आपके, तो कल rahul gandhi आपके हरियाणा पहुंचे हैं और kumari selja और Hooda जी का जबरदस्ती हाथ मिलवा रहे हैं।
वो देख देखो जी, उनके संगठन में कुछ भी ठीक नहीं है। वो हाथ मिला के लोगों को ये दिखाना चाह रहे थे कि हमारे सारे नेता एक हैं। एक्चुअल में उनके सारे नेता एक नहीं हैं। उनकी जो अंदर की जो भी स्थिति है वो सभी लोगों को पता है।
हम्म, तो पहले kumari selja जी का अपमान किया Hooda के समर्थकों ने, ना rahul gandhi ने उस पर कुछ नहीं बोला। जैसे ही उन्हें ये पता लगा कि dalit छिटक रहे हैं, उन्होंने हाथ जबरदस्ती मिलवा दिया Hooda से।
हाँ, ये सही बात कह रही हो आप कि जब kumari selja जी का इतने दिनों से, पिछले दस साल से जब उनका अपमान किया जा रहा था, उनकी बातों को नहीं सुना जा रहा था, तब तो उसके ऊपर किसी ने ध्यान नहीं दिया। पर जब बात आती है vote बैंक की तो वो भागे भागे आती हैं। अब वो अपना Hooda साहब के जो सुपुत्र हैं दीपेंद्र Hooda जी, जब वो अम्बाला आए, उन्होंने कई आज़ाद उम्मीदवारों के समर्थन वापस करवाए, जिन्होंने नामांकन किए थे आज़ाद उम्मीदवारों के, उन्होंने जबरदस्ती उन्होंने चित्रा जी का नामांकन क्यों नहीं वापस करवाया?
जबरदस्ती। ये बताइए, तो जो इससे कुछ होगा जो ये जबरदस्ती हाथ मिलवाया है?
नहीं, मेरे को तो नहीं लगता जी। मेरे को तो लगता है कि जनता की एक तरफी लहर bjp के साथ है और आने वाली पाँच तारीख को जनता bjp को vote बना, bjp को vote डालकर हमारी सरकार को विजयी बनाएगी। हमें ऐसी आशा है।
हम्म, एक तरफ प्रधानमंत्री नरेंद्र modi ने mallikarjun kharge की तबीयत के बारे में पूछा जब वो स्टेज पे काफ़ी लड़खड़ा रहे थे, जबकि वो mallikarjun kharge उनको भला बुरा कहते हैं, और दूसरी तरफ Selja है, उनका अपमान होता है, लेकिन rahul gandhi चुप।
यही तो जी हमारे देश के प्रधानमंत्री की खूबसूरती है कि वो व्यक्ति को देखते हैं, उसके व्यक्तित्व को देखते हैं, ना कि उसकी पार्टी को देखते हैं। अभी आप देखो जी, जैसे उन, उन्होंने mallikarjun kharge का इतना गालियाँ निकालने के बावजूद भी उन्होंने उनका हालचाल जाना, और यही अपने हमारे प्रधानमंत्री थे जिन्होंने मनमोहन सिंह जी की भी तारीफ़ की थी, उनका हालचाल जानना था जब वो वहाँ पे vote डालने आए थे लोकसभा में, जब वोटिंग, वोटिंग के लिए अपील करने आए थे।
हाल आप ये बताएं, आप कुछ बता रहे थे हमें बिजली के बारे में, उस पर क्या कहेंगे आप?
देखो, आपने देखा ही है, कांग्रेस सरकार ने बड़े लंबे राज किया है हरियाणा के ऊपर, और आज से दस साल पहले इनकी सरकारें थी तो ये जनता के बीच में पाँच साल में सिर्फ एक बार ही आते थे vote मांगने के लिए, और हमारी भोली भाली जनता को ये पागल बनाते थे, बोलते थे कि चौबीस घंटे लाइट देंगे, और आपने सिलेंडर की हालात देखी है इनके कार्यकाल में, ठीक है, और लाइट चौबीस घंटे और गरीबी हटाएंगे। आप ये आपके चैनल के माध्यम से मैं ये बताना चाहता हूँ कि दस साल पहले सिर्फ एक या दो घंटे के लिए गांव के अंदर लाइट आती थी।
अच्छा,
आज आप देख रहे हो चौबीस घंटे गांव के अंदर भी गांव को शहर बनाने का जो काम किया है वो भारतीय जनता पार्टी ने किया है। इन लोगों ने तो जैसे ही कोई अगर ट्रांसफार्म गांव के अंदर ख़राब हो जाता था तो आपस में पत्ती डाल के सौ सौ दो सौ दो सौ रुपये इकट्ठे करके खुद खुद लोग लगवाते थे, और वहाँ पे ये इनके bjp के जो कार्यालय है उसके अंदर धरना देते थे जाके।
मतलब खुद ही लोग लगवाते थे।
तो आज आप देख ही रहे, आज ऐसा नहीं है। और सिलेंडर की मैं आपको बात बताऊं, 2014 से पहले सिलेंडर की इतने हालात ख़राब थे कि दो दो दिन लाइन में लगना पड़ता था, आपने भी देखा होगा। तो उसके बाद भी सिलेंडर नहीं मिल पाते थे, ब्लैक में बारह बारह पंद्रह पंद्रह सौ रुपये के सिलेंडर लेने पड़ते थे। आज हर गांव में, गली गली में, शहर में सिलेंडर वाला चक्कर मारता है और घर घर जाके सिलेंडर देने का काम करते हैं। और रोड मैप का आप देख ही रहे हैं कि पूरे हरियाणा की बात छोड़ो आप, पूरे मैं india की बात करूंगा, रोड मैप जितना खूबसूरत भारतीय जनता पार्टी के टाइम में हुआ तो कभी सपने में भी नहीं ले सकते थे। क्योंकि मैं तो साहा का रहने वाला हूँ, मैं साहा से जैसे ही आप पंचकूला रोड जाते हैं या हरिद्वार वाला रोड है, सहारनपुर वाला, और चाहे शाहबाद वाला रोड है, ये अपना अम्बाला कैंट वाला, चारों रोडों का इतनी हालत ख़राब थी कि हर 10 किलोमीटर के 5 किलोमीटर के बाद आपको एक्सीडेंट मिलता था। तो आप आज देख ही रहे हैं कि रोड का इतना अच्छा जो मैप भारतीय जनता पार्टी ने किया, तो आज इतने बढ़िया तरीके से कि जहाँ पे 7-8 घंटे लगते थे, मात्र 2-3 घंटे में वो आप वो कर जाते हैं, तैयार कर जाते हैं मान लो सफ़र। तो मैं तो आपके चैनल के माध्यम से यही कहूँगा कि जो 10 साल पहले की सरकारें रही है उनको देखते हुए कि कांग्रेस सरकार में परिवारवाद है, क्या गांधी परिवार से बाहर कोई व्यक्ति है ही नहीं कि जो, और यहाँ पे हरियाणा के अंदर सिर्फ हुड्डा जी परिवार है, हुड्डा परिवार से बाहर ही नहीं निकल पा रहे।
अच्छा, और यहाँ हुड्डा जी के परिवार
क्या एक ये कांग्रेस अगर सैलजा ने बोल दिया कि मैं मान लो सीएम का दावा उन्होंने पेश किया है, क्या वो सीएम के काबिल नहीं है? कि वो dalit है इसलिए वो सीएम के काबिल नहीं है? कि ये परिवार के अंदर पहले हुड्डा था, अब दीपेंद्र हुड्डा है,
मतलब अगर हरियाणा में कांग्रेस से किसी को सीएम बनना तो हुड्डा के परिवार में जन्म लेना पड़ेगा।
हुड्डा के परिवार में जन्म लेना पड़ेगा। तो इसलिए, और आप देख ही रहे हैं हरियाणा के अंदर इस 10 साल पहले खट्टर,
तो हुड्डा तो छत्तीस बिरादरी की बात करते वो तो अपना ही घर भर रहे हैं फिर तो।
तो आप देख ही रहे हैं जी, वो तो अपना घर भर रहे हैं वो। और आपने ये भी देखा है, नौकरियों की मैं बात करूं, बिना पर्ची बिना खर्ची के काम जो देने का काम किया भारतीय जनता पार्टी ने, इनकी सरकारों में तो मान लो एक पहले तो एजेंट ढूंढना पड़ता था और साथ में एक अटैची 10-20 लाख रुपए की, तो तब ये नौकरी देते थे।
अच्छा,
पर लेकिन आज आज ऐसा नहीं है। एक dalit परिवार से गरीब परिवार का बच्चा भी एसडीएम भर्ती हो जाता है, तहसीलदार लग जाता है और एएसआई लग जाता है। तो ये भारतीय जनता पार्टी में ही पॉसिबल है।
तो युवाओं को क्या अपील करेंगे, क्योंकि नायब सैनी जी छप्पन दिन का उनको कार्यकाल मिला है।
नायब सैनी जी को छप्पन दिन का कार्यकाल मिला है, उन्होंने 126 बहुत बड़े फैसले लिए। और ये सर, ये तो 126 अगर पाँच साल इनकी सरकार रहती ये तब भी ना ले पाते। एक लाख बीस हजार जो एच के आर में भर्ती हुए थे, तो उनको उनकी नौकरी को सेव करने का जो काम आदरणीय नायब सैनी जी की सरकार ने किया। और मैं आपके चैनल के माध्यम से एक बात और बोलना चाहता हूँ कि नायब सैनी जी एक बिल्कुल गरीब परिवार से, किसान के बेटे हैं, उनके घर में परिवार में पीछे किसी ने सरपंच का या मेंबर पंच का भी इलेक्शन नहीं किसी ने लड़ा, लड़ा। तो एक गरीब परिवार के बेटे को, ओबीसी के चेहरे को इन्होंने मुख्यमंत्री बना दिया, ठीक है।
तो ओबीसी खुश है यहाँ?
तो ओबीसी भी खुश है, सभी छत्तीस बिरादरी खुश है, क्योंकि वो एक मिलनसार इंसान है। नहीं तो एक गरीब आदमी को तो आज तक यही नहीं पता था कि सीएम हाउस कहाँ पे है, और आज सीएम हाउस के दरवाजे उन्होंने 24 घंटे हर एक गरीब के लिए, अमीर के लिए, सबके लिए खोल दिए हैं।
युवाओं से क्या अपील करेंगे, क्योंकि पाँच तारीख को आपके यहाँ वोटिंग हो जाएगी?
सर देखो, युवा भी और बुजुर्ग भी, महिला भी, सभी bjp पार्टी के साथ है। और ये आपको पाँच तारीख को जब vote डलेगी और आठ तारीख को रिजल्ट आएगा तो आपको सब देखने में सामने आएगा आपके कि भारतीय जनता पार्टी बहुत बड़े आज मार्जिन से और हर उसमें हलके में बहुत बढ़िया जीत इनको मिलेगी। और मैं तो ये कहता हूँ कि इनकी पूर्ण बहुमत से सरकार आएगी।
अच्छा, जो आप यहाँ पे अंबाला में आए हैं तो यहाँ पर क्या माहौल है अभी तक?
जी।
यहाँ पर माहौल अच्छा है जी, हमारे विधायक जी के पक्ष में माहौल है। देखो, विधायक जी ने यहाँ पे बहुत काम किया है। कांग्रेस सरकार पिछले दस साल में यहाँ पे एक बस अड्डा नहीं दे पाई थी, जो तो मूलभूत सुविधाओं में आता है। विधायक जी ने आते ही यहाँ पे बस अड्डा बनवाया, उसके अलावा रोजगार दिए। अगर हम bjp के राज की बात करें तो bjp का वो राज है कि जिसमें पढ़ा लिखा युवा अगर अगर पेपर क्लियर करता है अपने दम पे तो मेरिट के आधार पे नौकरी दी जाती है, जिसमें कोई पर्ची और खर्ची का सिस्टम नहीं चलता।
अच्छा, हुड्डा जी में क्या होता था?
हुड्डा जी में तो सभी को पता ही है कि पर्ची और खर्ची का सिस्टम तो था ही कि लोग फार्म तो भर देते थे, पर उनको इंतज़ार रहता था कि कब हमारी पोस्टिंग होगी या कब एग्ज़ाम, नौकरी और का लग रहा है।
मतलब फार्म कोई और भर रहा है और नौकरी कोई और पा रहा है।
हमारे कई युवा साथी हैं जिन्होंने सन 2012 के अंदर फार्म भरे थे पटवारी के, और जब ऑनलाइन फार्म भरे गए तो उसमें एक सिलेक्शन प्रोसेस होता है। आप जानते हो कि जब भी फॉर्म भरते हो उसमें एक सिलेक्शन प्रोसेस होता है। तो दो तीन महीने के बाद एक लिस्ट आई जिसमें ज़्यादातर जो लोग थे वो रोहतक बेल्ट से लगे, अम्बाला से सिर्फ एक दो लोग ही लगे।
अच्छा,
मतलब आप ये लगा लो कि इनकी कथनी और करनी में बहुत अंतर है। जो कहते तो हैं कि हम मेरिट के बेस पे नौकरी देंगे, पर हमें नहीं लगता कि ये लोग मेरिट के बेस पे नौकरी देंगे। मेरिट के बेस में
दो दो रूम के कमरे बांट रहे हैं, सौ सौ गज प्लॉट बांट रहे हैं, तो इसके झांसे में आएंगे युवा?
नहीं, युवा इस झांसे में नहीं आएगा, क्योंकि bjp सरकार ने जो बोला है वो कर रहे हैं। भारत की पहली सरकार थी, हमारा प्रधानमंत्री, हमारे प्रधानमंत्री नरेंद्र modi जी इतने सालों बाद अगर कांग्रेस ने इतना कुछ किया होता तो क्यों इतनी सब चीज़ों की ज़रूरत पड़ रही है। देखो, देश के प्रधान, इतने बड़े देश के प्रधानमंत्री को पहली बार किसी प्रधानमंत्री को याद आया कि हमारी बहन बेटियों के लिए शौचालय की ज़रूरत है, उसमें जनधन के खाते खुलवाना, उसमें जनधन के खाते खुलवाना, उनको पाँच लाख का आयुष्मान कार्ड देना। हालांकि विपक्ष तो ये कहता था कि कुछ सरकार कुछ साल बाद आ, सरकार आयुष्मान के कार्ड बंद कर देगी, बट सभी को पता है कि आयुष्मान कार्ड के, के कार्ड बन रहे हैं और विपक्ष भी उसी लाइन में लगा हुआ कि मेरे भी आयुष्मान के कार्ड बन जाए।
वही उन्होंने वादे हरियाणा और हिमाचल और कर्नाटक में किए थे जो आपके हरियाणा में हो रहे हैं, तो इसके झांसे में आएंगे क्योंकि दो राज्य तो झांसे में आ चुके हैं।
हाँ, मैं तो अपने यहाँ के नागरिकों से यही अपील करूँगा कि आप पहले इनका इनका इतिहास देखिए कि केरल में और इन्होंने हिमाचल में क्या वादा किया था और आज हिमाचल की स्थिति क्या है। आज हिमाचल दिवाली है, हिमाचल के पास अपने लोगों को सैलरी देने तक के भी पैसे नहीं है। तो और जो रही पेंशन की बात, जैसे हिमाचल में भी ये लोग यही बोल के आए थे कि हम फ्री देंगे, युवाओं को रोजगार देंगे, इक्कीस सौ रुपये पेंशन देंगे, आज तक इन्होंने कोई पेंशन नहीं दी। जब इन्होंने अपने केरल में और हिमाचल में और अपनी स्टेटों में जब पेंशन नहीं दी तो यहाँ क्या दे देंगे। और bjp का तो वो राज है जिन्होंने ऑनलाइन सिस्टम किया, जिसमें जिन लोगों के कई कई साल से राशन कार्ड नहीं बन रहे थे, घर बैठे बैठे फैमिली आईडी के द्वारा उनके राशन कार्ड बने और आयुष्मान कार्ड एक अस्सी से नीचे इनकम वाले लोगों के बने हैं, जायज़ लोगों के आयुष्मान कार्ड राशन कार्ड बने हैं।
अब वो दस लाख तक का करने का वादा किया है।
हाँ, जिसमें सरकार अब कह रही है कि आने अगर सरकार हमारी बनती है तो हम 10 लाख तक आयुष्मान की लिमिट को बढ़ा देंगे और हम जो भी महिलाएं हैं घर में 18 से 60 साल के बीच में, उनकी इक्कीस सौ रुपये पेंशन भी हमारी सरकार लगाएगी, जो ऑलरेडी हमारी सरकार मध्य प्रदेश और गुजरात में दे रही है।